नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका NewUTKARS IAS YouTube channel में। आज हम बात करेंगे मृदा अपरदन के बारे में। इधर भारत का मानचित्र बना हुआ है जिसमें प्रमुख मृदा अपरदन के क्षेत्रों के बारे में हम चर्चा करेंगे। हालांकि इधर जो कुछ डाटा लिखा हुआ है जिसके जरिए हम बनाएंगे, एक डायग्राम भी आपको बना हुआ है, सभी चीज़ें आपको हम इसके जरिए बताने की कोशिश करेंगे कि आखिर मृदा अपरदन क्या होता है। मृदा अपरदन का मतलब मृदा के जो लेयर है उनका क्षरण हो जाना, उसी को हम बोलते हैं मृदा का अपरदन। तो कारण क्या है इनकी हम चर्चा करेंगे, मृदा अपरदन के प्रकारों की हम चर्चा करेंगे। तो आइए देखते हैं, काफ़ी important वीडियो है। भारत के संदर्भ में जब हम देखेंगे तो एक अवनालिका अपरदन से रिलेटेड प्रश्न आता रहा है। बाकी आप हिमालयी क्षेत्र में अपरदन की घटनाएं वगैरह देखते रहें जिनके जरिए भूस्खलन वगैरह आते हैं, उनका भी हम जिक्र करेंगे। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे मृदा अपरदन के कारणों की। देखिए, मृदा के अपरदन के पीछे कई कारण हैं। अब इसको दो तरीके से आप इसको डिवाइड कर सकते हैं। एक कारण आप बता सकते हैं कि मानवजनित, दूसरा प्राकृतिक। प्राकृतिक और कृत्रिम कारणों की हम चर्चा करेंगे, लेकिन इसमें मैंने सभी लिख दिया, आप इनमें से निकाल सकते हैं कि कौन से प्राकृतिक हैं कौन से कृत्रिम हैं। आइए देखते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे पेड़ों का काटना। दरअसल जब पेड़ों की जो जड़ें होती हैं वो मृदा को बांधे हुए रखती हैं, लेकिन जब पेड़ों को काट दिया जाता है तो पेड़ों के कटने के बाद में क्या होता है कि वो उन मिट्टी जो होती है वो ढीली हो जाती है और उस मिट्टी का धीरे धीरे क्षरण होने लगता है। तो मृदा अपरदन के लिए काफ़ी important है। जो वनीकरण है उसको ख़त्म करना, अर्थात पेड़ों को काट देना, वनों का नाश, ये एक तरीके से मृदा अपरदन का मुख्य कारण है। अत्यधिक पशुचारण, अगर जो आप किसी मैदानी क्षेत्रों में जब आप देखेंगे तो वहाँ पर अगर जो अत्यधिक पशुचारण हो रहा है तो वहाँ पर भी मृदा अपरदन की समस्या ज़्यादा आएगी, घास वगैरह ख़त्म हो जाएगी। इस वजह से वहाँ पर देखने को मिलता है कि वहाँ पर अत्यधिक मृदा अपरदन की समस्याएं हमें देखने को मिलती हैं। पशुचारण का सेंस ये भी है, देखिए पशुओं को, पशुचारण का मतलब आप इसको दो तरीके से ले सकते हैं। एक तो आप जंगल की कटाई कर करके उसमें हरी हरी जो भी चीज़ें हैं उनको काट पीट के खिला दीजिए, या फिर दूसरी तरीके से जो घास है घास को काट दिए, घास मर जाएगी। घास जब मरेगी तो उसकी सीधी बात है कि जो, जो घास की जड़ें हैं वो ढीली पड़ जाएंगी और वो वहाँ पर धीरे धीरे अपरदन की स्थिति बन जाएगी। बारिश होगी, मिट्टी बहना शुरू हो जाएगी, तो उस वजह से अपरदन हो सकता है। तो अत्यधिक पशुचारण। फिर हम देखेंगे भूस्खलन, लैंडस्लाइड के बारे में। तो जैसे जब पेड़ों को काटा जाएगा तो इन जगह पर आप देखेंगे तो जैसे कोई पर्वतीय क्षेत्र ले लीजिए, मान लीजिए पर्वतीय क्षेत्र है, ये कोई पर्वतीय क्षेत्र है, यहाँ पर कोई पेड़ उगा हुआ था, ये कोई पेड़ है, जब इसकी यहाँ पर जड़ें हैं तो ये जड़ें जो हैं वो मिट्टी को बांधे हुए रखती है, लेकिन जब इस पेड़ को काट दिया जाएगा तो इसके जो जड़ें हैं वो ढीली पड़ जाएंगी और जड़ें जब ढीली हो जाएंगी और एक तब एक बार जड़ें खत्म हो जाएंगी तो ये क्या होगा, ये जो पूरा पूरा एरिया जो है लैंडस्लाइड हो जाएगा, अर्थात तो ये भूस्खलित हो जाएगा और ये नीचे गिर जाएगा और इस वजह से क्या होगा, मृदा का अपरदन हो जाएगा। तो इसको याद रखिएगा भूस्खलन, इसके पीछे कई कारण हैं। भूस्खलन के पीछे, भूस्खलन के ऊपर मैंने सेपरेट वीडियो बनाया है, आप लोग जा करके उसको देख लीजिएगा तो आपको उसमें चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी कि आखिर भूस्खलन क्या होता है। तो आइए देखते हैं, भूस्खलन मैंने बता दिया। अब आइए देखते हैं झूम कृषि के बारे में। झूम कृषि क्या होती है उसके बारे में आइए देखते हैं। झूम कृषि का मतलब होता है कि कहीं पर जा करके पेड़ पौधों को वहाँ पर काट दिया जाए, काट करके वहाँ पर खेती की जाए, कुछ दिन बाद वहाँ से चले जाइए। तो जैसे वो चलवासी कृषि का मतलब एक, एक जगह पर जा करके वहाँ पर खेती की जाए, वनों को काट करके सफाई करके उस पर खेती कीजिए। खेती करने के बाद में फिर क्या कीजिए कि वहाँ पर दो चार एक वर्ष आए, एक, एक फसल तैयार हो गई, उसको काटे हुआ है, उसके बाद चले गए वहाँ पे। तो इससे क्या होगा कि वन कटते हैं, वनों का नाश होता है। वनों के पेड़ जितनी ते-, तेज़ी से कटते हैं उतनी तेज़ी से बढ़ते नहीं हैं। इस वजह से क्या होता है कि हमें देखने को मिलता है कि मृदा अपरदन की स्थिति बनती है। तो झूम कृषि भी जिम्मेदार है। तो आप देखेंगे तो आगे चल करके देखेंगे जलीय अपरदन, जब वर्षा का जल काफ़ी ज़्यादा बारिश वगैरह हो जाती है या मान लीजिए कोई समुद्र तटीय का क्षेत्र है तो वहाँ पर जब वर्षा का जल हो या समुद्र के आसपास का क्षेत्र हो तो वहाँ पर जब पानी क्या करता है, पानी मृदा को काटने का काम करता है। हालांकि बहुत से ऐसे पेड़ पौधे होते हैं जो मृदा अपरदन को रोकने से मैनग्रोव वनस्पति हो गई, लेकिन ऐसी जगहों पर जहाँ मैनग्रोव वनस्पतियाँ नहीं पाई जाती, सम, समुद्री किनारा कटता रहता है। तो जलीय अपरदन के अंतर्गत और भी जब हम देखेंगे तो मान लीजिए कहीं पर वर्षा का जल बार बार गिरता है तो वर्षा का जल सीधी बात है गिरेगा तो बहेगा भी, और बहने के क्रम में आप देखेंगे तो उसमें जो भी वहाँ पे खनिज तत्व हैं या जो भी चीज़ें उनको बहा करके मिट्टी साथ में लेकर के चला जाता है। तो जब वो सभी तत्व बह करके चले जाते हैं तो फिर वो क्या होता है, वहाँ पर मृदा अपरदन की स्थिति बनती है, मिट्टी की ऊपरी लेयर धीरे धीरे गायब होने लगती है। वायु अपरदन की बात करेंगे तो जब वायु चलती है तो वायु अपरदन की स्थिति बनती है। रेगिस्तानी क्षेत्रों में आपको देखने को मिलता है, जैसे आप देखेंगे तो वहाँ पर बहुत सी ऐसी आकृतियाँ, यारडांग, जूजन, ड्राई कार्टर और भी बहुत सारी ऐसी आकृतियाँ आपको देखने को मिलेंगी, बरखान वगैरह आपको देखेंगे। वायु अपरदन की स्थिति के तहत ये सब बनती हैं वायु अपरदन के तहत। लेकिन अब इसमें जब हम देखेंगे तो आप उत्तर भारत के मैदानी एरिया में जब आप देखेंगे तो आपको देखने को मिलेगा जब रबी की फसल कटती है मार्च के बाद में तो लोग आपको देखने को मिलेंगे खेत पूरी तरीके से ऐसे ही खुले पड़े रहते हैं। उसमें कोई आप देखेंगे बहुत जगहों पर जो मार्च के बाद में जो खेती होती है उसको लोग ड्रॉप कर देते हैं, फिर धान की खेती उगाते हैं। मतलब दो ही फसल अधिकतर देखेंगे आप, यूपी में ले लीजिए, पूर्वांचल का क्षेत्र ले लीजिए, तो वहाँ पर सिर्फ दो फसलें उगाई जाती हैं, या तो आप धान या तो फिर आप देखेंगे तो फिर गेहूँ, दो ही फसलें उगाई जाती हैं। तो जो बीच की गैपिंग आपको जायद के टाइम पर देखने को मिलती है तो उस टाइम पर खेत खाली पड़े रहते हैं। खेत खाली पड़े रहने की वजह से हवाएं चलती हैं तो खेतों से मिट्टी वगैरह को उड़ा करके लेके चली जाती हैं। इस ऐसी स्थिति में भी जब आप देखेंगे तो वहाँ पर भी हमें देखने को मिलता है कि मृदा अपरदन की स्थिति बनती है। और जब हम देखेंगे तो हिमानी अपरदन, जब कहीं बर्फ पिघलती है, जमती है, बर्फ पिघलने के क्रम में जब बर्फ पिघलेगी तो जो ग्लेशियर जब खिसकते हैं तो उसके साथ में मलबा भी लेकर के आते हैं, अवशेष लेकर के चले आते हैं, मिट्टी भी खिसकती है। तो उसकी वजह से क्या होता है कि वहाँ पर जो मिट्टी खिसकती है तो मिट्टी जब अपने साथ खिसकेगी तो मृदा अपरदन की स्थिति बनेगी, और जो जो उसका जमाव कहलाता है उसको हम बोलते हैं हिमोढ़।
और जो टिलाइट शब्द भी है उसमें आप सुनते हैं, उसको भी आप याद रखिएगा। तो हिमानी अपरदन के अंतर्गत जैसे मान लीजिए आजकल के दौर में चल रहा है कि जलवायु परिवर्तन के संदर्भ में जो हम देखेंगे उसको जोड़ करके देखिए तो आपको ये देखने को मिलेगा कि जो ग्लेशियर हैं वो धीरे धीरे पिघल रहे हैं। अलास्का हो गया या फिर आप जितने भी आप उत्तरी ध्रुवी उत्तरी क्षेत्रों में आप देखेंगे, आर्कटिक के आसपास के क्षेत्रों में, चाहे अलास्का लीजिए, कनाडा ले लीजिए, चाहे आप इधर रूस के क्षेत्रों में चले जाइए या भारत के संदर्भ में ले लीजिए तो सियाचिन के आसपास के क्षेत्रों में जो आप देखेंगे तो ग्लेशियर पिघल रहे हैं। ये यूनिवर्सल ट्रूथ है और हर जगह पे आपको देखने को मिलता है। आप देखते हैं कि अंटार्कटिका का एक बड़ा हिस्सा टूट करके गिर गया है, ऐसी स्थिति बनती रहती है। अभी इसे हाल ही में खबर आई थी कि अंटार्कटिका में बर्फ़ का एक बड़ा सा टुकड़ा टूट करके वेडल सागर में गिर गया, तो आप उसकी लोकेशन आप याद रखिएगा, वेडल सागर कहाँ पे है। तो इस, इस तरीके की स्थिति में जब देखेंगे तो हिमानी के तहत भी अपरदन होता है। सड़क निर्माण भी मैंने बताया कि जब आप किसी पहाड़ी क्षेत्रों में सड़क का निर्माण करते हैं तो डायनामाइट लगा करके पहाड़ों को भी तोड़ा जाता है। तो अब जब पहाड़ों को तोड़ते हैं डायनामाइट लगा करके तो ऐसी स्थिति में ऐसी बनती है कि वहाँ पर भी मृदा अपरदन की स्थिति बनती है। डायनामाइट जब टूटेगा तो पहाड़ों में दरार आएगी, पहाड़ कमज़ोर होंगे, पहाड़ जब टूटेंगे तो हालांकि सड़क का निर्माण हो जाएगा, लेकिन ऐसी स्थिति में हमें देखने को मिलता है मृदा का अपरदन भी हो जाता है, क्योंकि आप सड़क बना रहे हैं, जो डायनामाइट लगा के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं तो उसमें भी और भी स्थिति ऐसी बनती है, पेड़ पौधे भी उसमें कटते हैं रोड जब बनती है तो। हालांकि इसमें पर्यटन भी थोड़ा बहुत जिम्मेदार है। पर्यटन को बढ़ावा देने के चक्कर में बिल्कुल अंधा एक अंधों की तरह आप देखें तो पहाड़ी क्षेत्रों में जो खनिज संपदा है, जो प्राकृतिक सौंदर्य, उसका दोहन बहुत तेज़ी से हो रहा है। तो ये सब कहाँ चीज़ें हैं, इनको आप समझिए। अब जैसे मैंने बताया ये कोई पेड़ है, पेड़ को जैसे काट दीजिए, इस पहाड़ी क्षेत्रों में पेड़ कटेगा, पेड़ के नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पर इस तरीके से समोच्च कृषि भी की जाती है। ये आप देखें तो उत्तराखंड के क्षेत्रों में आपको देखने को मिलती है कि समोच्च कृषि वगैरह की जाती है। जब आप देखें तो वहाँ पर पहाड़ी क्षेत्रों की ढलानों पर बांध बना करके खेती की जाती है। ये भी एक तरीके से बारिश ज़्यादा हुई, बांध टूटा, मिट्टी के साथ पूरा बहा करके लेके चला जाता है, ऐसी स्थिति भी होती है। बाकी नदियों के क्रम में जब देखेंगे तो पहाड़ी क्षेत्रों में जब ज़्यादा बारिश होती है तो नदियों की जो छोटी छोटी धाराएं हैं वो मिल करके बड़ी नदी बनाती हैं, लेकिन जब इन नदियों में पानी ज़्यादा आता है तो इन नदियों की जो छोटी छोटी धाराओं के बीच की जो गैपिंग है वो भी कभी कभी गायब हो जाती है और पूरी की पूरी नदी बड़े रूप ले लेती है और पता चला ये नदी इतनी चौड़ी बहने लगी। अब ये नदी जब चौड़ी बहने लगेगी तो आसपास के जो यहाँ पर खेत वगैरह रहे होंगे उन सबको बहा करके लेके चली जाएगी, और जब उन सबको बहा करके लेके चली जाएगी तो सीधी बात है उसका नुकसान भी देखने को मिलता है, वो भी मृदा अपरदन के तहत ही आता है। तो मृदा अपरदन के प्रकार हैं, तो आइए देखते हैं। सबसे पहले देखेंगे परत अपरदन। जब किसी मृदा की ऊपरी सतह का जब ह्रास हो जाए, पानी की बूंदें गिरे, पानी की बूंदें जब गिरेंगी, मान लीजिए जैसे कोई ये क्षेत्र है, अब ये इसमें पानी की बूंद जैसे ऊपर गिरेगी तो सीधी बात है कि अपरदन शुरुआती तौर पे आप देख सकते हैं कि थोड़ा बहुत हो सकता है, लेकिन इसके बाद जब आप देखेंगे तो जब पानी की बूंदें गिर करके हल्का सा बहने लग जाए पानी, तो वो हमें परत अपरदन देखने को मिलता है, ऊपरी लेयर गायब हो जाती है। इसके बाद हम देखेंगे रिल अपरदन। रिल अपरदन का मतलब नालियाँ होता है। जब ये, जब कोई नाली मतलब कि जब पानी जब ज़्यादा बहने लगे तो नालियों के रूप में बहने लग जाता है। जब नालियों के रूप में बहने लग जाता है तो वो उसको बोलते हैं रिल अपरदन। और जब ये नालियाँ बहुत बड़ी हो जाएँ तो, <clears throat> तो उसको बोलते हैं अवनालिका अपरदन। गली erosion, rill erosion, sheet erosion. तो अवनालिका अपरदन, गली इरोजन बोलते हैं। जब काफ़ी बड़े स्तर पर जब पानी का बहाव होने लगे तो उसको हम बोलते हैं गली इरोजन या अवनालिका अपरदन। खास करके जब आप देखेंगे भारत के संदर्भ में तो चंबल के पास का क्षेत्र आपको देखने को मिलेगा। चंबल नदी की घाटी अवनालिका अपरदन से काफ़ी प्रभावित है, तो इसको आप याद रखिएगा। चंबल नदी के पास का क्षेत्र ये अवनालिका अपरदन से काफ़ी प्रभावित एरिया है। अब जानिए बीहड़ों का निर्माण हो जाता है जब नदी बन मतलब कि जब छोटी छोटी धाराएं मिलकर के बड़ी स्ट्रीम बना देती हैं तो जो सबसे पहले जब हम उसको बोलेंगे देखेंगे तो होगा रिल। रिल के बाद में जब धाराएं बड़ी हो जाएंगी और गहराई में बहने लगी नाले के रूप में, तो उसको हम लोग बोलते हैं अवनालिका अपरदन। फिर ये काफ़ी बड़े स्तर पर हो जाती है और भूखंड वहाँ से गायब हो जाता है और पूरी धारा बहने लगती है, तो उसको हम आगे समझेंगे। तो इसके याद रखिएगा मृदा अपरदन के प्रकार हैं, परत अपरदन, रिल अपरदन, अवनालिका अपरदन। आगे आप धारा अपरदन भी जोड़ सकते हैं, स्ट्रीम इरोजन भी कह सकते हैं। तो इतने अपरदन हैं, इनको आप याद रखिएगा। भारत के संदर्भ में देखेंगे, जैसे आप मैंने बताया है, तो जो पहाड़ियों के क्षेत्र में देखें तो आपको देखने को मिलेगा हिमानी अपरदन का क्षेत्र मुख्य रूप से यही क्षेत्र हो सकता है। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, चाहे थोड़ा बहुत सिक्किम और ये आप देखेंगे तो ये वाला एरिया जो कह सकते हैं, ये वाला एरिया पड़ेगा उत्तर पश्चिमी अरुणाचल प्रदेश के पास का क्षेत्र। बाकी आप देखेंगे सड़क निर्माण भी यहाँ पर भी आप ऐड कर सकते हैं। बाकी ऐसा नहीं कि मृदा के तौर पे भी अपरदन देखेंगे तो काली मृदा के संदर्भ में यहाँ पे अपरदन हो रहा है, लेटराइट के संदर्भ में यहाँ पे हो रहा है, थोड़ा बहुत लेटराइट यहाँ भी पाई जाती है, यहाँ भी हो रहा है, लाल मृदा का क्षेत्र ये वाले में हो रहा है। तो इन सबको आप याद रखिए, जलोढ़ का ये वाला क्षेत्र है। तो ऐसा नहीं कि किसी क्षेत्र में अपरदन नहीं हो रहा है, अपरदन लगभग हर क्षेत्र में हो रहा है। मृदा के जब मृदा के प्रकारों में जब हम अपरदन देखेंगे तो उसके अंतर्गत हम इन सबको जगहों को सेपरेट रूप से पढ़ेंगे कि आखिर कहाँ कहाँ पर कौन कौन सी मृदा का अपरदन हो रहा है। हालांकि मृदा के ऊपर पहले मैंने वीडियो बनाया है जिसके अंतर्गत मैंने मृदा अपरदन की भी चर्चा की थी, उस वीडियो को आप देखिएगा। मृदा के प्रकारों की मैंने चर्चा की थी, भारत में मिट्टियों की समस्या की भी चर्चा की थी। तो आज के लिए फिलहाल इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो देखने के लिए पुनः एक बार आपका बहुत बहुत धन्यवाद।